Hello friends, welcome back to my channel Lata Ki library. आज मैं आपके साथ बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान gents sweater का पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो। फर्स्ट रो बनाने से पहले देखिए सबसे पहले हमने अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डाल लेने हैं, फिर कोई सा भी बॉर्डर बना के कंप्लीट कर लेना है। बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से हमारा पैटर्न बनना स्टार्ट होगा। तो देखिए पैटर्न की फर्स्ट रो। अब फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, ये पहला फंदा उतार लेना है और एक फंदा सीधा बुन लेंगे, ये एक फंदा सीधा बुन लेना है। अब देखिए इन दो फंदों को छोड़ने के बाद हमारा पैटर्न बनना स्टार्ट होगा। छह फंदे उल्टे बुन लेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। ये छह फंदे हमने उल्टे बुन दिए। धागा पीछे करेंगे और चार फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन और चार। तो देखिए छह फंदे उल्टे आ गए, चार फंदे सीधे आ गए। यही प्रोसेस हमें आगे रिपीट करना है। छह फंदे उल्टे बुन लेंगे और चार फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। ये छह फंदे उल्टे आ गए। धागा पीछे करेंगे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन और चार। ये चार फंदे सीधे। सेम प्रोसेस रिपीट करते जाएंगे। फ्रंट साइड से अपनी फर्स्ट रो कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और बैक साइड से हमने सेकंड रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करना है। पूरे पैटर्न में हमने बैक साइड से यही प्रोसेस रिपीट करना है।
देखिए बैक साइड से हमारी सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से थर्ड रो, अब थर्ड रो को हमने फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करना है। धागा अपनी साइड करेंगे, छह फंदे उल्टे बुन लेंगे, धागा पीछे करेंगे, चार फंदे सीधे बुन लेंगे। सेम प्रोसेस रिपीट करते जाएंगे और फ्रंट साइड से थर्ड रो कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी थर्ड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से फोर्थ रो, फोर्थ रो को हमने सेकंड रो की तरह उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए बैक साइड से हमारी फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्थ रो, अब फिफ्थ रो को हम फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। ये देखिए फ्रंट साइड से हमारी फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। फिफ्थ रो को हमने फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट किया। बैक साइड से देखिए सिक्स रो, सिक्स रो को हम सेकंड रो की तरह उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करेंगे।
ये देखिए बैक साइड से हमारी सिक्स रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से सेवन्थ रो। अब सेवन्थ रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, नेक्स्ट फंदा सीधा बुनेंगे। अब देखिए नेक्स्ट हम छह फंदे सीधे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। ये छह फंदे सीधे बुन दिए। छह फंदे सीधे बुनने के बाद देखिए चार फंदों में हमारा पैटर्न आएगा। जो ये चार फंदे सीधे दिखाई दे रहे हैं इनमें हमारा पैटर्न आएगा। तो इन दो फंदों को आगे करेंगे और देखिए ऐसे बीच में जो स्पेस दिखाई दे रहा है यहाँ पे हम सिलाई डालेंगे और देखिए एक फंदा बना लेंगे। एक फंदा बनाने के बाद इस फंदे को लेफ्ट नीडल में डालेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे। अब देखिए जो एक्स्ट्रा फंदा बनाया है और पहला फंदा है, इन दोनों को एक साथ बुन लेंगे, दो का एक कर लेंगे। ये धागा अपनी साइड, दो का एक करेंगे, धागा अपनी ही साइड रहेगा। नेक्स्ट फंदा भी हम उल्टा बुनेंगे। ये देखिए धागा पीछे कर लेंगे। अब नेक्स्ट हमने दो फंदों में सेम प्रोसेस रिपीट करना है। दो फंदों को आगे करेंगे, ऐसे देखिए स्पेस दिखाई दे रहा है, यहाँ पे हमने सिलाई डालनी है, एक फंदा बना लेना है। इस फंदे को हम ऐसे लेफ्ट नीडल में डालेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे और देखिए एक एक्स्ट्रा फंदा और पहला फंदा, इन दोनों को एक साथ बुन लेंगे और उल्टा बुनेंगे। फिर नेक्स्ट फंदा भी हम उल्टा बुनेंगे। ये देखिए ये चार फंदों में हमारा पैटर्न आ गया। धागा पीछे करेंगे, छह फंदे सीधे बुन लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। छः फंदे सीधे। छः फंदे सीधे बुनने के बाद देखिए चार फंदों में हम पैटर्न डालेंगे, दो फंदे आगे करेंगे, बीच में देखिए जो स्पेस दिखाई दे रहा है यहाँ पे हम सिलाई डालेंगे और एक फंदा बना लेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे। अब देखिए जो एक्स्ट्रा फंदा है, पहला फंदा है, इन दोनों को एक साथ बुनेंगे, दो का एक कर लेंगे। फिर देखिए एक फंदा उल्टा बुनेंगे। अब देखिए नेक्स्ट हमने सेम प्रोसेस रिपीट करना है। दो फंदों को आगे करेंगे और देखिए जो स्पेस दिखाई दे रहा है यहाँ पे हम सिलाई डालेंगे, एक फंदा बनाएंगे, इस फंदे को हम लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे और देखिए दो फंदे एक साथ बुनेंगे, दो का एक कर लेंगे, ये दो का एक किया, फिर एक फंदा उल्टा बुन लेंगे। तो देखिए चार फंदों में हमारा पैटर्न आ गया। धागा पीछे करेंगे, छह फंदे सीधे, सेम प्रोसेस रिपीट करते जाएंगे और फ्रंट साइड से अपनी सेवन्थ रो कंप्लीट करेंगे।
ये देखिए, ये फ्रंट साइड से हमारी सेवन्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से एट्थ रो। अब एट्थ रो को हमने सेकेंड रो की तरह उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए, बैक साइड से हमारी एट्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से नाइन्थ रो। अब नाइन्थ रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, नेक्स्ट फंदा सीधा बुन लेंगे। अब देखिए नेक्स्ट हमने दो दो चार एक पाँच, पाँच फंदे सीधे बुन लेने। तो देखिए एक दो तीन चार और पाँच, ये पांच फंदे सीधे बुने। पांच फंदे सीधे बुनने के बाद देखिए नेक्स्ट हमने दो फंदों में पैटर्न डालना है। दोनों फंदों को आगे करेंगे और स्पेस में ऐसे सिलाई डालेंगे और एक फंदा बना लेंगे और इस फंदे को लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे, धागा अपनी साइड, एक्स्ट्रा फंदा और पहला फंदा, इन दोनों को एक साथ बुनेंगे, दो का एक कर लेंगे। ये दो का एक किया। फिर देखिए नेक्स्ट फंदा भी हमने उल्टा ही बुन लेना है। फिर धागा पीछे करेंगे। अब देखिए यहाँ सेंटर में दो फंदे सीधे आ जाएंगे, एक और दो, ये दो फंदे सीधे। अब देखिए नेक्स्ट हमने दो फंदों में पैटर्न डालना है, एक और दो, दो फंदे आगे करेंगे, स्पेस में देखिए ऐसे सिलाई डालेंगे, एक फंदा बना लेंगे। एक फंदा बनाया, इसको लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे, धागा आगे करेंगे। अब देखिए जो एक्स्ट्रा फंदा बनाया है और पहला फंदा है, इन दोनों को एक साथ बुनेंगे और उल्टा बुनेंगे। ये दो का एक हो गया और नेक्स्ट फंदा भी हमने उल्टा बुन लेना, धागा पीछे करेंगे। अब देखिए यहाँ पे सेंटर में हमने यहाँ पे चार फंदे सीधे बुनने, जो हमारे छह फंदे थे उनमें से हमने चार फंदे सीधे बुनने, एक दो तीन चार, चार फंदे सीधे, चार फंदे सीधे आ गए। अब देखिए नेक्स्ट हमने दो फंदों में पैटर्न डालना है, दोनों फंदों को आगे करेंगे, स्पेस में हम ऐसे सिलाई डालेंगे, एक फंदा बनाएंगे, इस फंदे को लेफ्ट नीडल में डालेंगे, धागा अपनी साइड। अब देखिए एक एक्स्ट्रा फंदा और पहले नंबर का फंदा ऐसे एक साथ बुनेंगे और एक फंदा बना लेंगे। नेक्स्ट फंदा उल्टा, धागा पीछे, दो फंदे सीधे आ जाएंगे।
धागा पीछे ही रहेगा। नेक्स्ट दो फंदों में पैटर्न आएगा तो दोनों फंदों को आगे करके ऐसे स्पेस में सिलाई डालेंगे, एक फंदा बनाएंगे, फिर इसको लेफ्ट नीडल में डालेंगे, धागा अपनी साइड, एक्स्ट्रा फंदा और पहले नंबर का फंदा दोनों को एक साथ बुनेंगे, एक फंदा बनाएंगे, नेक्स्ट फंदा उल्टा बुन लेंगे, धागा पीछे, चार फंदे सीधे आ जाएंगे। फिर देखिए नेक्स्ट हमने दो फंदों में पैटर्न डालना है, दोनों फंदों को आगे करेंगे, ऐसे स्पेस में सिलाई डालेंगे, एक फंदा बनाएंगे, लेफ्ट नीडल में डालेंगे, धागा अपनी साइड, ये दो फंदे एक साथ बुनेंगे, दो का एक, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे आ जाएंगे ऐसे। अब नेक्स्ट हमने देखिए लास्ट के तीन फंदे सीधे बुन लेने हैं। ये देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी नाइन्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से टेंथ रो, अब टेंथ रो को हमने सेकंड रो की तरह उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए बैक साइड से हमारी टेंथ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से इलेवेंथ रो, अब इलेवेंथ रो में देखिए पहला फंदा उतारा, नेक्स्ट फंदा सीधा बुनेंगे। अब देखिए ये हमारे पैटर्न वाले फंदे आ जाते हैं, तो देखिए एक दो तीन और चार, चार फंदे सीधे बुनेंगे, एक दो तीन चार, ये चार फंदे सीधे बुन लेने हैं। देखिए नेक्स्ट हमने दो फंदों में पैटर्न डालने हैं, दोनों फंदों को आगे करेंगे और ऐसे स्पेस में सिलाई डालेंगे, एक फंदा बना लेंगे। इस फंदे को लेफ्ट नीडल में डालेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे और दो का एक कर लेंगे। ये दो का एक किया, फिर एक फंदा उल्टा बुन लेंगे, धागा पीछे करेंगे। अब देखिए नेक्स्ट हम चार फंदे सीधे बुन लेंगे, एक दो तीन चार, ये चार फंदे सीधे बुने। चार फंदे सीधे बुनने के बाद देखिए हमने दो फंदों में पैटर्न डालना है, तो दोनों फंदों को ऐसे आगे करेंगे और स्पेस में देखिए ऐसे सिलाई डालेंगे, एक फंदा बना लेंगे। एक फंदा बनाने के बाद देखिए इस फंदे को ऐसे लेफ्ट नीडल में डालेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे और ये दो फंदे एक साथ बुनेंगे। ये दो का एक किया, धागा अपनी ही साइड रखेंगे और नेक्स्ट फंदा भी हमने उल्टा बुन लेना है, धागा पीछे करेंगे और देखिए दो फंदे सीधे बुनेंगे, एक दो, दो फंदे सीधे। और नेक्स्ट हमने दो फंदों में पैटर्न डालना है तो दोनों फंदों को आगे करेंगे और ऐसे स्पेस में सिलाई डालेंगे और एक फंदा बना लेंगे। इस फंदे को ऐसे लेफ्ट नीडल में डालेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे और देखिए दो फंदे एक साथ बुनेंगे, एक एक्स्ट्रा फंदा और एक पहले नंबर का। ये देखिए इस तरीके से। फिर नेक्स्ट फंदा भी हमने उल्टा बुन लेना है, धागा पीछे करेंगे, चार फंदे सीधे, एक दो तीन चार, चार फंदे सीधे बुन लेंगे। चार फंदे सीधे बुनने के बाद देखिए नेक्स्ट हमने दो फंदों में पैटर्न डालना है तो देखिए इन दोनों फंदों को आगे करेंगे और देखिए जो स्पेस दिखाई दे रहा है इसमें हम ऐसे सिलाई डालेंगे, एक फंदा बना लेंगे। एक फंदा बनाने के बाद इसको लेफ्ट नीडल में डालेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, दो फंदे एक साथ बुनेंगे, फिर एक फंदा उल्टा बुन लेंगे, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे बुन लेंगे। नेक्स्ट हमने दो फंदों में पैटर्न डालना है, एक फंदा बनाएंगे, इसको लेफ्ट नीडल में डालेंगे, धागा अपनी साइड, एक्स्ट्रा फंदा और पहले नंबर का फंदा, इन दोनों फंदों को एक साथ बुनना है और उल्टा बुनना है। फिर नेक्स्ट फंदा उल्टा आ जाएगा, धागा पीछे। अब देखिए नेक्स्ट फंदे हमने सीधे बुन लेने हैं, ये चार फंदे सीधे बुने पैटर्न के और लास्ट वाले दो फंदे भी सीधे आ जाएंगे। ये देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी इलेवेंथ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से ट्वेल्थ रो, ट्वेल्थ रो को हम सेकंड रो की तरह उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए बैक साइड से हमारी ट्वेल्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से थर्टीन रो, अब थर्टीन रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, नेक्स्ट फंदा हमने सीधा बुन लेना है। अब इन दो फंदों को छोड़ने के बाद देखिए हमारे पैटर्न वाले फंदे स्टार्ट हो जाते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमने तीन फंदे सीधे बुनने, एक दो तीन, तीन फंदे सीधे बुनेंगे। तीन फंदे सीधे बुनने के बाद देखिए दो फंदों में पैटर्न आ जाएगा। दोनों फंदों को आगे करेंगे और ऐसे स्पेस में हमने ऐसे सिलाई डालनी है और एक फंदा बना लेना है। ये एक फंदा बनाएंगे और इस फंदे को हम लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे और देखिए दो फंदे एक साथ बुनेंगे। तो एक्स्ट्रा फंदा और पहले नंबर का फंदा, दोनों फंदों को एक साथ बुनना है और उल्टा बुनना है। तो देखिए दो का एक कर लेंगे इस तरीके से, फिर एक फंदा उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे करेंगे। अब देखिए यहाँ पे एक दो तीन, चार, पाँच और छः। ये छः फंदे हमने सीधे बुन दिए। छः फंदे सीधे बुनने के बाद देखिए नेक्स्ट हमने दो फंदों में पैटर्न डालना है। तो देखिए ये दोनों फंदों को आगे करेंगे और देखिए जो स्पेस दिखाई दे रहा है यहाँ पे हमने ऐसे सिलाई डालनी है, एक फंदा बना लेना है और इस फंदे को ऐसे लेफ्ट नीडल में डालेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, एक्स्ट्रा फंदा और पहले नंबर का फंदा एक साथ बुन लेना है, दो का एक कर लेना। नेक्स्ट फंदा उल्टा बुन लेंगे, फिर धागा पीछे करेंगे और देखिए नेक्स्ट हमने दो फंदों में पैटर्न डालना है, दोनों फंदों को ऐसे आगे करेंगे और देखिए स्पेस में हमने ऐसे सिलाई डालनी है, एक फंदा बना लेना है। एक फंदा बनाएंगे, इसको लेफ्ट नीडल में डालेंगे ऐसे, फिर धागा अपनी साइड करेंगे और देखिए दो फंदे एक साथ बुनेंगे, एक्स्ट्रा फंदा और पहले नंबर का फंदा एक साथ बुन लेना है और उल्टा बुनना है, फिर एक फंदा उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे, छह फंदे सीधे आ जाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः, छः फंदे सीधे। छः फंदे सीधे बुनने के बाद देखिए नेक्स्ट हमने दो फंदों में पैटर्न डालना है, दोनों फंदों को आगे करेंगे और देखिए जो खाली जगह दिखाई दे रही है यहाँ पे हमने ऐसे सिलाई डालनी है, एक फंदा बना लेना है और इसको लेफ्ट नीडल में डालना है, धागा अपनी साइड करना है, एक्स्ट्रा फंदा और पहले नंबर का फंदा एक साथ बुनेंगे और उल्टा बुनेंगे। नेक्स्ट फंदा भी हमने उल्टा बुनना है, धागा पीछे करेंगे और देखिए नेक्स्ट हमने दो फंदों में पैटर्न डालना है तो दोनों फंदों को आगे करेंगे और देखिए जो ये खाली जगह दिखाई दे रही है यहाँ पे हमने ऐसे सिलाई डालनी है, एक फंदा बनाना है, इसको लेफ्ट नीडल में डालना है, धागा अपनी साइड, एक्स्ट्रा फंदा और पहले नंबर का फंदा, इन दोनों को एक साथ बुनेंगे और नेक्स्ट फंदा भी हमने उल्टा बुन लेना, धागा पीछे। अब लास्ट के फंदे सीधे आ जाएंगे। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी थर्टीन रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से फोर्टीन रो, फोर्टीन रो को हमने सेकंड रो की तरह उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है।
ये देखिए रॉन्ग साइड से हमारी सिक्सटीन रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से सेवनटीन रो। अब सेवनटीन रो में हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट होगा। तो देखिए यहाँ पे रिपीट और शिफ्ट की एक रो, पहला फंदा उतार लेंगे। अब नेक्स्ट हमने एक फंदा सीधा बुन लेना है। एक फंदा सीधा बुनेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा आ जाएगा। ये एक फंदा हमने उल्टा बुनना है, धागा पीछे करेंगे और देखिए नेक्स्ट हम पैटर्न के चार फंदे सीधे बुनेंगे। अब देखिए ये वाला पैटर्न हमारा, ये वाला पैटर्न हमारा इन चार फंदों में शिफ्ट हो जाएगा। तो देखिए इन चार फंदों को हम सीधा बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार। ये चार फंदे हमने सीधे बुन लेने हैं। धागा अपनी साइड करेंगे और छह फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। छः फंदे उल्टे, चार फंदे सीधे आ जाएंगे, एक, दो, तीन, चार। चार फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, छः फंदे उल्टे आ जाएंगे, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः फंदे उल्टे, धागा पीछे, चार फंदे सीधे आ जाएंगे, धागा अपनी साइड, पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार और पाँच। पांच फंदे उल्टे, धागा पीछे, लास्ट के दो फंदे सीधे आ जाएंगे। ये लास्ट के हमने दो फंदे सीधे बुन दिए। ये देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी सेवनटीन रो कंप्लीट हो गई। सेवनटीन रो में हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट हो रहा था। अब देखिए जो चार सीधे फंदे थे इसके ऊपर देखिए छह उल्टे फंदों का पैटर्न शिफ्ट हो गया और जो छह उल्टे फंदे थे तो देखिए इसके ऊपर ये चार सीधे फंदों का पैटर्न शिफ्ट हो गया। इस तरीके से हम अपने पैटर्न को रिपीट एंड शिफ्ट करते जाएंगे और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.